राम राम जी। आज Haryana Gk के बहुत एंडी पर्सन है जो ग्राम शिव पटवारी हरियाणा पुलिस सारा सौदा में काम आने की चीज़ है, इतनी एंडी चीज़ पढ़ाएंगे, ठीक है। उससे पहले अपना जो लीसो ऐप जो है, लीसो ऐप के ऊपर इस 5 मार्च तक 9 बजे पेमेंट लिंक खुल जाएगा। सिर्फ 11 रुपया में स्टैटिक जीके का बैच है, ठीक है। स्टैटिक जीके का बैच है सिर्फ 11 रुपया में, चाहे एक वाला का यू चाहे 50,000 वाला का यू, सारे खातर सिर्फ 11 में इसका रेट नहीं बढ़ेगा। बहुत एंडी एंडी टीचर सारे के सारे, तो सारे, अ, अपना जो ऐप जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसने ऐप ने डाउनलोड जरूर कर लियो, ठीक है। ई बाजो Haryana Gk के ऊपर। हरियाणा राज्य में भूमि आधारित पर्यावरण के व्यवस्थित भौगोलिक अध्ययन के उद्देश्य से इसे प्राकृतिक स्थलाकृति के क्षेत्र में कितने सीमांकित किया गया? मतलब इस प्रश्न का मतलब ये है, यूं पूछा भाई भौगोलिक रूप से हरियाणा को कितने भागों में बांटा गया है। यो अपन हरियाणा की भूगोल की वीडियो देख रहे हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शायद उसका आसान तरीका तक कौन समझा इसको मैं जितना आसान समझा रखा, ठीक है। तो उसमें बता था भाई सीधा नू पूछना भाई डॉक्टर जसबीर के अकॉर्डिंग हरियाणा को कितने भागों में बांटा गया, फिर तो बांटा गया है 8 भागों में, ठीक है। अगर ऑप्शन में डॉक्टर जसबीर ना हो, देखो इसमें डॉक्टर जसबीर का कोई जिक्र नहीं है, तो इसका मतलब क्या है हरियाणा को कितने भागों में बांटा गया, 5 भागों में बांटा गया, ठीक है। जो अरावली का क्षेत्र है, शिवालिक का क्षेत्र है, बाढ़ के मैदान है, जो सारा का सारा 5 भागों में हरियाणा को बांटा गया है, ठीक है। और डॉक्टर जसबीर के अकॉर्डिंग पूछ ले तो हरियाणा को कितने भागों में बांटा गया है, डॉ-, 8 भागों में बांटने का काम किया है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, केंद्रीय जल संसाधन मंत्री नितिन गडकरी ने जल संकट से निपटने के लिए ऊपरी यमुना बेसिन में लखवार, यू रह है अड़ा को नहीं, ठीक है, लखवार बहुउद्देशीय परियोजना के निर्माण के लिए कितने राज्यों के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग एमओयू पर साइन किया? देखो लखवार, दो चीज समझने इसका मतलब, लखवार यो मामला के है, लखवार देखो यह एक परियोजना है, यमुना नदी जो है इसके ऊपर बांध बनाया जाओगा एक, और जो बांध जो है इतना इंपॉर्टेंट है, उत्तराखंड का एक गांव है लोहारी, उत्तराखंड के लोहारी गांव के अंदर एक बांध बनाया जाओगा, और वो जो बांध जो है लखवार बांध जो है उस तय हमारा हरियाणा ने भी पानी मिलेगा, समझ गए मेरी बात आप, सिंचाई खातर काम आओगा। 1976 में लखवार परियोजना बनी थी, लेकिन उस टाइम पर डिले होती रही। अब 2 साल पहले इसके ऊपर केंद्रीय मंत्री जल संसाधन मंत्री नितिन गडकरी जो है, 6 राज्य जो है, 6 राज्य ने इसके ऊपर साइन करे। देखो 6 राज्य कौन से कौन से साइन करनी, एक तो खुद उत्तराखंड हो गया जो उन समय मामला है, ठीक है, उत्तराखंड, पहले इसका नाम उत्तरांचल होया करता, आंचल जो सब कहने समेट ले, माँ का आंचल सुना होगा, आने भावी आने वाली पीढ़ियां जो है वो तो आंचल भूले जाओगी, क्यों माँ जींस पहन लगी, आंचल का बेरा है कौन उन्होंने, मैं जींस का विरोधी नहीं हूँ, मैं आंचल की बात करूँ, ठीक है। उत्तराखंड, उत्तरा के पाछे खंड जोड़ दिया तो निरी आपदा आने लगी, हालांकि उसका पाछे कारण दूसरा भी है। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच तो अपने ये राज्य हो गए, एक केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली, ठीक है। ये टोटल छह राज्य हैं जिन एमओयू के ऊपर साइन करे हैं। लखवार परियोजना का जो पानी जो है वो टोटल छह राज्यों में मिलेगा। कौन से कौन से? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब और दिल्ली, ठीक है। हाँ, जिसमें जो लाइट जो बनेगी जो इसके अंदर, वो लाइट का जो यूज होगी वह सिर्फ उत्तराखंड के अंदर होगी, पानी सारे के सारे राज्य जो है वह यूज करेंगे। कितने राज्य ने एमओयू के ऊपर साइन करें लखवार परियोजना में? छह राज्य ने करें, ठीक है। छह के नाम भी आप में पेपर से पूछ सकें, ठीक है। इसमें एक दो मिक्स प्रश्न भी आ जाएंगे, वो ध्यान रखियो। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? बहुत आसान प्रश्न है। जय जवान जय किसान का नारा भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। एक ऐसा गजब का करिश्माई प्रधानमंत्री शायद मैंने नहीं देखा। लाल बहादुर शास्त्री जिस टाइम पर रूस जाने लग गया तो रूस जाने लग गया तो, अ, जो भारत के अधिकारी थे वो कहने लगे, शास्त्री जी आपकी हाइट तो कम है और वो तो बड़े ऊंचे ऊंचे आदमी है, कुकर बात करोगे? बोले फिर इसमें डरने की क्या बात है, हम आंख उठा के बात करेंगे, वो सिर झुका के बात करेंगे, बा हम तो नु आंख पड़ के बात करेंगे, और लंबा आदमी है तो छोटा कहानी देखने खातर नीचा ना करना पड़ेगा, बोले हम वो सिर झुका के बात करेंगे, हम आंख उठा के बात करेंगे। लाल बहादुर शास्त्री ने याद करिए, पाकिस्तान अमेरिका से जिस टाइम पे हिंदुस्तान के अंदर गेहूं की खेती बहुत कम हुआ करती, तो पी एल फोर एट्टी नाम की किस्म का एक गेहूं आया करता अमेरिका तक खान खातर अपने देश में, और वो जो, अ, गेहूं जो था वो इसकी क्वालिटी इतनी बूंदी थी, जो सूअर पालन करने वाले लोग जो अपने सूअरों को जो, अ, मतलब इस बी, बीज जोड़े गेहूं वो है मोटे पतले, क्वालिटी बहुत खराब थी, वो गेहूं आया करता। लाल बहादुर शास्त्री ने अमेरिका को सख्त लहजे में चेतावनी दी कि हिंदुस्तान के लोग जानवर नहीं हैं, या तो जो गेहूं आप भेज रहे हैं वो उत्तम क्वालिटी का गेहूं भेजिए, नहीं तो हम लोग आपसे गेहूं नहीं लेंगे। अमेरिका ने धमकी दे दी कि हिंदुस्तान के ऊपर आर्थिक प्रतिबंध लगा देंगे, लेकिन ये व्यक्ति तो आर्थिक प्रतिबंधों से डरने वाला व्यक्ति नहीं था। कहा कि आप बेशक कुछ लगा लीजिए, और अमेरिका की गेहूं की तीन चार बड़ी बड़ी खेप जो थी वो वापस लौटाने का काम कर दिया, ले ही को नहीं भारत ने। और उसके बाद देश के किसानों से आग्रह किया था लाल बहादुर शास्त्री ने कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में गेहूं का उत्पादन करिए, और लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा गेहूं का उत्पादन किया। शास्त्री जी ने एक और आह्वान किया था कि एक काम करिए, आप सोमवार के दिन एक दिन भूखे रहिए, व्रत रखिए, और उस दिन जो आप गेहूं की रोटी खाते हैं वो किसी अन्य गरीब व्यक्ति को गेहूं की रोटी खिलाइए। और यकीन मानिए लाल बहादुर शास्त्री की बदौलत, हरित क्रांति की बदौलत इस देश में गेहूं की इतनी बम्पर मात्रा में पैदावार होने लगी। तब शास्त्री जी ने जय किसान का नारा दिया था। और उन्नीस सौ पैंसठ में जब हम लड़ते लड़ते लाहौर तक पहुंच गए थे, पाकिस्तान की सरजमी पर पहुंच गए थे, लाल बहादुर शास्त्री युद्ध के अंदर सैनिकों का मनोबल बढ़ाने के लिए वायुसेना के हेलीकॉप्टर से उड़ते उड़ते उनको सीमा का ध्यान नहीं रहा। लाल बहादुर शास्त्री का जो हेलीकॉप्टर जो था वो लाहौर की सीमा के ऊपर जब मंडराने लगा, तब उनको एटीसी जो होती है, एयर ट्रैफिक कंट्रोल सिस्टम होता है, उन्होंने मैसेज भेजा, संदेश भेजा कि आपका जो हेलीकॉप्टर है वो लाहौर के अंदर उड़ रहा है। तुरंत उनको आपातकाल जम्मू कश्मीर के अंदर लैंडिंग करवाई जाती है। ऐसा विरला प्रधानमंत्री, चाहे कद बेशक छोटा हो, महान व्यक्ति, उन्होंने नारा दिया था जय जवान जय किसान का नारा।
सरदार पटेल गजब के व्यक्तित्व, जिक्र सरदार पटेल का जरूर करांगे एक दिन। फिर कांस्य बनाने के लिए किन दो तत्वों का उपयोग किया जाता है? ये भाई पीडीएफ बनानी है ना, गड़बड़ कर दिया मैंने, तो ज्ञान नहीं को नहीं इसका साइंस का, तो फिर भी एक जगह पढ़ोड़ा है सिंधु घाटी सभ्यता में कि सिंधु घाटी सभ्यता एक कांस्य युगीन सभ्यता थी, कांस्य युगीन सभ्यता थी। और जो कांस्य युगीन सभ्यता जो थी वो कांस्य बनाने खातर टिन और तांबा इसका प्रयोग किया करते। तो मेरे हिसाब से यो उत्तर मने सही लगा, बाकी कन्फर्म कर लियो, साइंस अपन कम जानकारी है। यानी टिन और तांबा का प्रयोग कांस्य बनाने खातर सिंधु घाटी सभ्यता के लोग करया करते, यह बात ध्यान में आवा है। अमेरिका स्थित एक कंपनी है, नाम के है सिस्को। हरियाणा के गुड़गांव जिले में किसका शुभारंभ किया है? बहुत एंडी प्रश्न है। देखो अमेरिका की कंपनी है सिस्को, सिस्को ने किसका उत्पादन वो करे हरियाणा में? प्रबंधन और स्वचालन केंद्र, data analysis lab, global server lab, global cyber range lab. Option D. America की सिस्को कंपनी जो है, सिस्को कंपनी ने हरियाणा में गुड़गांव में global cyber range lab, global cyber range lab, इस लैब का उद्घाटन किया है। जो इसके सिस्को जो है, सिस्को कंपनी का इंडिया के जो अध्यक्ष जो हैं वो है दिनेश मलकानी। कौन है? दिनेश मलकानी। इनके प्रयासों से यह लैब गुड़गांव में लगी है, ग्लोबल साइबर रेंज लैब। ठीक है, साइबर सिटी कहा जाओ हरियाणा का गुड़गांव को। इसका कारण क्या है, जो साइबर हमले हुए हैं, जो अटैक हुए हैं, इंटरनेट के जो अटैक आप कह दिया, हाँ वो अटैक जो है उन अटैक का तय निजात पाने खातर जो हैकर जो है, देखो चीन के ऊपर हमने, चीन और भारत की सेना जो थी वो भिड़ी थी पिछले कुछ दिनों पहले, और भारत के 20 सैनिक शहीद हुए थे। बदले में पाकिस्तान के भारतीय आर्मी ने 40 सैनिकों को ठिकाने लगाने का काम करा था। पीपल पीएलए जो है, जो चीन की जो आर्मी का नाम जो है उसके सैनिकों को। अब उसके बदले में चीन ने क्या किया, भारत की आर्थिक राजधानी बम्बई की लाइट जो थी हैक कर लिया उसको, पूरे लाइटिंग सिस्टम को, और करीब करीब 4 घंटे तक मुंबई की, पूरी मुंबई की लाइट को जाम कर दिया था चीन के हैकर। इस तरह के अटैक बचाने खातर अमेरिका की सिस्को कंपनी ने ग्लोबल साइबर रेंज लैब जो है यह बनाई है गुड़गांव में। और सिस्को के भारत के ऐड कौन है? दिनेश मलकानी जो है वो इसके ऐड हैं। ठीक है, शिवालिक पर्वत श्रेणी के निचले इलाकों में निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी है? देखो अरावली की पहाड़ी नीचे होगी, डोसी की पहाड़ी भी अरावली का हिस्सा नीचे होगी, मेवात की पहाड़ी, ये तीनों दक्षिण हरियाणा की पहाड़ियां हैं, सिर्फ एक बच गया मोरनी। शिवालिक जो है, शिवालिक की पहाड़ी जो है उसको पंचकुला में किस नाम से जाना आप है? मोरनी हिल्स के नाम से जाना। ठीक है, ज़्यादा जानकारी खातर नीचे डिस्क्रिप्शन का लिंक दे दूंगा एक वीडियो का, वो सारी देख लियो, पाई जाओगे। हाँ, मोरनी में किसी माटी पाई जाओ है, पथरीली मिट्टी पाई जाओ है, सब न मेरा। ठीक है, बहुत एंडी पर्सन है। हरियाणा में प्रथम विधानसभा चुनाव कब हुआ था? ऑप्शन 1966 भी है, 1967 भी है। देखो 1 नवंबर 1966 को जब हमारा हरियाणा पंजाब तो न्यारा हुआ था तो उस टाइम पे चुनाव को नहीं हुए थे।
चौमन जो विधायक हुआ करते उस टाइम पर भगवत दयाल शर्मा कांग्रेस पार्टी के थे, उन्होंने भारत के हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली थी। बाद में उनकी सरकार को गिरा दिया गया था और हरियाणा में फिर चुनाव होते हैं उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर, ठीक है। हरियाणा में पहला जो चुनाव हुआ था साल उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर हुआ था और इस चुनाव में एक पार्टी हुआ करती जिसने सरकार बनाई थी, पार्टी का नाम है हरियाणा विशाल पार्टी, ठीक है, हरियाणा विशाल पार्टी। इस पार्टी के सर्वोसर्वा हुआ करते राव वीरेंद्र सिंह, अहिरवाल के जाने माना नाम है राव वीरेंद्र सिंह जो है वो इस पार्टी के क्या हुआ करते, अध्यक्ष हुआ करते। और उगता हुआ सूरज जो था इस पार्टी का क्या था, निशान था उगता हुआ सूरज, ये इसका चुनाव चिन्ह था उगता हुआ सूरज। और इस पार्टी के नेतृत्व में हरियाणा में पहली बार सरकार बनी थी, यानी हरियाणा की पहली क्षेत्रीय पार्टी। अगर मैं हरियाणा विशाल पार्टी को कहूं तो कोई गलत नहीं होगा, यानी हरियाणा की पहली क्षेत्रीय पार्टी कौन है, हरियाणा विशाल पार्टी। हरियाणा के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन है, राव वीरेंद्र सिंह है। राव हरियाणा की पहली क्षेत्रीय पार्टी का चुनाव चिन्ह के था उगता हुआ सूरज, इसका चुनाव चिन्ह था। हरियाणा में पहली बार चुनाव कब हुए थे, साल उन्नीस सौ सड़सठ में पहली बार हरियाणा के अंदर विधानसभा के चुनाव हुए थे, ठीक है। और इस चुनाव के बाद में, इस चुनाव से पहले जो सन्नो देवी जो थी वो हरियाणा विधानसभा की पहली महिला स्पीकर थी। एक प्रश्न आया था पाछे मैंने नया प्रश्न देखा था कि सन्नो दे-, सन्नो देवी जो है वो हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष रहने से पहले इस न्यारा एक और के काम कर लिया उसने, तो इससे पहले सन्नो देवी पंजाब विधानसभा के उपाध्यक्ष के तौर पर भी काम कर चुके हैं, यह बात और ध्यान रख लियो, ठीक है। सन्नो देवी जो है हरियाणा यानी भारत की, पूरे भारत में पहली महिला विधानसभा स्पीकर थी, सबने बेरा है, लेकिन इससे पहले वो पंजाब विधानसभा के डेप्यूटी स्पीकर रह चुकी है, ये प्रश्न भी आ लिया, यह बात ध्यान रख लियो, ठीक है। आगे देखो, सुरेंद्र शर्मा एक डैश है, क्या एक चित्रकार है, क्या पहलवान है, क्या लोक गायक है, क्या कवि और ठिठोलिया। ठिठोलिया पे किससे कहते हैं, जो हंसी मजाक करने जो बंदा उसने पे क्या कहते हैं, ठिठोलिया कहते हैं, ठीक है। तो सुरेंद्र शर्मा सबने बेरा है, कवि और हास्य कवि है, ठीक है। हास्य कवि आ जाओ या फिर ठिठोलिया आ जाओ, ठीक है। दक्षिण हरियाणा के बहुत बड़ा नाम है, खास तौर पर पत्नी के ऊपर आधारित जो है चुटकुले वगैरह बनाते हैं, राजस्थानी और हरियाणवी बोली का टच है। तो सुरेंद्र शर्मा एक प्रसिद्ध हास्य कवि है, ठीक है। यह लेखक सन उन्नीस सौ सत्तर में रोहतक एक सरकारी मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस कराया था और आज के है एक सफल चिकित्सी, चिकित्सा व्यवसायी है, ठीक है। उनके पास में हिंदी, पंजाबी, हरियाणवी, अंग्रेजी के कई प्रकाशन हैं। दो हज़ार सात में हरियाणा साहित्य अकादमी द्वारा उनको पंडित लक्ष्मीचंद पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ऐसा बंदा कौन है? तो ऐसा बंदा एक ही है, श्याम सखा श्याम। श्याम सखा श्याम जो है हरियाणा का रोहतक जिले के अंदर उन्नीस सौ पैंतालीस के अंदर जन्म हुआ था। एक टुकड़ा दर्द, एक टुकड़ा दर्द इनकी बहुत इंपॉर्टेंट रचना, ठीक है। रोहतक जिले के अंदर साल उन्नीस सौ पैंतालीस के अंदर जन्म हुआ था, ठीक है। कहां से कहां तक, कहां से कहां तक, कोई फायदा नहीं, कोई फायदा नहीं। ये तीन रचना इंपॉर्टेंट है। साल 1945, जन्म हरियाणा के रोहतक जिले में था, ठीक है, ये बात याद रखनी है। प्रश्न थोड़ा हा दोबारा पढ़ लियो, दो तीन बार पढ़ लियो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। श्याम सखा श्याम का जन्म 1945 में हरियाणा के रोहतक जिले में हुआ था। एक टुकड़ा दर्द, कहाँ से कहाँ तक और कोई फायदा नहीं, तीन रचनाएं किसकी रचना है? ये श्याम सखा श्याम की है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय की मेगा फूड पार्क योजना के तहत एक मेगा फूड पार्क कड़ा स्थापित करा जा रहा है? आलमपुर फरीदाबाद, सिवान कैथल, चिड़ी रोहतक। चिड़ी को नहीं चिड़ी है तो यो स्थापित करा जा रहा है बरही सोनीपत में, ठीक है। बरही गांव जो है सोनीपत का उरा है, मेगा फूड पार्क स्थापित किया जा रहा है, ठीक है। मेगा फूड पार्क, इसमें जो मेन काम जो है सहयोग कौन करेगा? H S I I D C, H S I I D C, H S S I D C, Haryana state industrial and infrastructure development corporation, Haryana state industrial information development corporation जो है यो क्या करेगी, इसमें सहयोग करेगा। या फुल फॉर्म भी याद रख लियो, Haryana state industrial information development corporation, ठीक है, यह बात याद रख लियो, इसमें मेन सहयोग करेगा क्योंकि फुल फॉर्म की वीडियो न्यारी बनाऊंगा, टाइम लागन दो। Haryana state industrial information development corporation, ठीक है, स्पेलिंग ता मैं देख लियो। अगला प्रश्न देखो, मारेंगे बस तो इंद्री साइंस घेर दी। आपकी हथेली में रखे जाने पर निम्न में से कौन सी धातु पिघलेगी? काले कौन सी पिघलेगी? कैमरामैन है काला। सोना तो शायद कौन पिघला, हाथ पधरण है ना, इस्पात पिघला है ना, चांदी पिघला। ऑप्शन गैलीलियम बच गया, के ही गैलियम बच गया, बेरा नहीं केस होता हो, हमने तो कदे देखा को नहीं, ना हथेली बदर आयो। बाकी जो ऑप्शन है इनके हिसाब से तो उत्तर मैंने यो ही लगा है। यो पीडीएफ बनानी है जो छोरा जो है चेक कर है मास्टर ने कि मैं और भी आवा को नहीं आंदा, तो तुक्का तो मैरिस कहाँ, ना चांदी ना इस्पात और ना सोना, एक बच गया गैलियम। कमेंट करके बताइयो के जुगाड़ हो के सौदा हो, पंगला भी है कौन पंगला कदे हूँ स्वाद ले गया हो। देखो हम्म, रेखांकित शब्द का विलोम अर्थ बताइए। विलोम तो उल्टा होता होगा। हमें हमेशा रुग्ण रहना चाहिए, रुग्ण तो कदे रोगी होता हो, नुए बात। क्रोधित पराधीन वाचाल, हमें हमेशा स्वस्थ रहना चाहिए, रुग्ण शायद रोगी हो है, ठीक है। ऑप्शन ए आओगा, हमें हमेशा स्वस्थ रहना चाहिए, रुग्ण का उल्टा मतलब विपरीत उल्टा क्या हो गया, रुग्ण रोगी हो तो स्वस्थ बच गया इसका, ठीक है।
बेइज्जती करवाओगे आज तो भाई। खालिस्तान सोलहवीं शताब्दी के कवि जिन्होंने क्या लिखा था? सूरसागर लिखा था। तो सबने मेरा सूरसागर किसने लिखा था? सूरदास ने लिखा था। सूरदास को क्या कहा जाओ है? हिंदी साहित्य का सूरज कहा जाओ है। हिंदी साहित्य का उगता हुआ सूर्य किसको कहा जाओ है? सूर, सूरदास को कहा जाओ है। बचपन से सूरदास अंधे थे, उसके बावजूद भगवान श्री कृष्ण के प्रेम में सूरदास जो था, सूरदास के अंदर सूरसागर जो है करीब करीब एक लाख गीत भगवान श्री कृष्ण के प्रेम में लिख दिए। लेकिन वो अलग बात है कि आज वो गीत हैं कौन, केवल सात से आठ हजार गीत जो हैं वो मौजूद हैं। ठीक है, यानी सूरसागर किसने लिखा था? सूरदास ने लिखा था। बहुत गजब के कवि हुआ कर दे। अकबर स्पेशल देखने खातर भी गया, जेल में बंद कर दिया। और जेल में बंद कर दिया तो जो जेल का जो वार्डन जो था उसका नाम पूछा कि तेरा क्या नाम है? तिमर नाम है। तिमर के ऊपर बैरी ने कविता लिख दिया, कम से कम पंद्रह बीस गीत लिख दिए। अकबर सुन के हैरान हो गया। उसके बाद सूर साग सूरदास को छोड़ना पड़ा था। ऐसे महान कवि सदियों बाद इस देश के अंदर पता नहीं कब जन्म लेंगे दोबारा से। हरियाणा राज्य में भूमि आधारित पर्यावरण व्यवस्थित भौगोलिक उद्देश्य से दोबारा प्रश्न आ गया। पांच भागों में बांटा गया है। डॉक्टर जसबीर के अनुसार कितने भागों में बांटा गया था? आठ भागों में बांटा गया। देखो नेशनल जीके का प्रश्न आ गया अगला, निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा म्यांमार की सीमा से सटी हुई नहीं है? म्यांमार की सीमा से नहीं सटी हुई। देखो ऑप्शन नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, असम। अब देखो मैप के ऊपर आ जाओ, उड़ना आ जाओ। देखो यो म्यांमार हो गया, तो ऑप्शन में देखो सटी हुई किसकी नहीं है। पहले मणिपुर देखो, मिजोरम है, मिजोरम है, मणिपुर है, नागालैंड है, अरुणाचल प्रदेश है, ये चार हैं। तो ऑप्शन सीधा एक दिखने लग रहा है, असम जो राज्य जो है उसकी सीमा जो है किससे टच नहीं करती है। देखो यो असम हो गया, असम राज्य की सीमा किसको टच करे? भूटान को टच करे, ठीक है, बांग्लादेश को भी थोड़ी टच करे, ये बच गया और, ठीक है, यो असम हो गया। तो असम राज्य की सीमा म्यांमार को टच नहीं करती। देखो चार राज्य हैं भारत के जो म्यांमार की सीमा को टच करे हैं, मिजोरम, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। फिर भी याद नहीं रहो तो एक छोटी सी ट्रिक है, ट्रिक का नाम है मम्मी आना, मम्मी आना। मैं से मणिपुर, मी से मिजोरम, आ से अरुणाचल प्रदेश और ना से नागालैंड। ये चार राज्य हैं भारत के जो मणि, जो मणिपुर या म्यांमार की सीमा तक टच कर रहे हैं। ट्रिक ट्रिक का चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, सीधा डायरेक्ट देखो मैप दिखने लग रहा है, म्यांमार हो गया तो मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, ये चार राज्य, ठीक है। नू याद नहीं रहो तो नू याद रख लियो। म्यांमार की सीमा तो जो चार जो राज्य लागे, मम्मी आना, मणिपुर मैं से मणिपुर, मी से मिजोरम, आ से अरुणाचल प्रदेश, न से नागालैंड। तो ऑप्शन में क्या बच गया, असम की सीमा जो है म्यांमार से टच को नहीं करती, ठीक है। संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के द्वारा लोकसभा की अधिकतम सीट कितनी है? तो सबने बेरा है अधिकतम सीट कितनी हो जाओगी, पाँच सौ बावन हो जाओगी। सिंपल सा प्रश्न है।
राजस्थान में जीतगढ़ और मनोहरपुर के पास मेवात की पहाड़ियों में कौन सी नदी का उद्गम स्थल है? जीतपुर, जीतगढ़ और मनोहरपुर राजस्थान में है, मेवात की पहाड़ी। देखो टांगरी भी कोनी हो, कृष्णावती, यमुना, तो सीधा एक ही बच गया। जो साइबी जो नदी है दक्षिण हरियाणा की, साइबी नदी का जो जीतगढ़ और मनोहरपुर की पहाड़ियों से उद्गम हुआ है, हरियाणा में रेवाड़ी से, हरियाणा में रेवाड़ी से प्रस्थान करा है। रेवाड़ी के बाद गुड़गांव जाओ है, गुड़गांव के बाद में नजफगढ़ नाला जो है, नजफगढ़ नाला के अंदर जाके गिर जाओ है। इसकी एक सहायक नदी है, छोटा सा बरसाती नाला है, सोता और एक इंदौरी नाला, सोता और इंदौरी नाला, ये दोनों के दोनों साइबी नदी की के हैं, सहायक नदी हैं। और साइबी नदी अंत में जाके नजफगढ़ जो है, दिल्ली का नजफगढ़ नाला जो है, नजफगढ़ झील जो है, उसके अंदर जाके क्या हो जाओ है, या उसमें गिर जाओ, तो इसने नजफगढ़ नाला भी कहा जाओ। सोता और इंदौरी नाला किसकी सहायक नदियां हैं? साइबी नदी की सहायक नदियां, ठीक है। असली पंचतंत्र किसके लिखा गया था? तो सबने बेरा पंचतंत्र की कहानियां किसके द्वारा लिखी गई थी? समुद्रगुप्त के, विष्णु शर्मा के द्वारा लिखी गई। समुद्रगुप्त भी अपने टाइम का महान कवि था, कालिदास संस्कृत के महान कवि थे, तुलसीदास बहुत गजब के व्यक्ति हुए, अवधी भाषा के अंदर रामचरितमानस लिखने का काम किया था अकबर के टाइम पर साल पंद्रह सौ चौहत्तर। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक कपिल देव की आत्मजीवनी नहीं है? हरियाणा के चंडीगढ़ में जन्मे हरियाणा हरिकेन साल उन्नीस सौ तिरासी क्रिकेट विश्व कप दीवान का काम किया था। बाई गॉड्स डिग्री यह भी इनकी है, स्टेट फ्रॉम the heart यह भी इनकी है, क्रिकेट माई स्टाइल यह भी इनकी है। चौथी बच गई line and strength. Line and strength जो है या जो आत्मकथा है यह है ऑस्ट्रेलिया का एक बहुत गजब का क्रिकेटर हुआ करता, बहुत तेज गेंदबाज था, ग्लेन मैकग्राथ का नाम अगर किसी ने सुना हो तो। जो लाइन एंड स्ट्रेंथ जो है या लाइन में गेंद फेंका करता, ताकत उसकी आई थी, तो लाइन एंड स्ट्रेंथ जो है ग्लेन मैकग्रा, सचिन तेंदुलकर के टीम का बॉलर है, ये आज ग्लेन तो केवल नहीं भी रहा हूँ, तो ग्लेन मैकग्रा जो है उसकी आत्मकथा है लाइन एंड स्ट्रेंथ। बाकी तीनों आत्मकथा किसकी है? हरियाणा हरिकेन कपिल देव की है। बाबू मूलचंद जैन को किस नाम से जाना जाता था? हरियाणा का लौह पुरुष बंसीलाल, पंजाब के श्री लाला लाजपत राय, एक के बच गया हरियाणा का गांधी। मूलचंद जैन जो है, बाबू मूलचंद जैन को क्या कहा जाओ है? हरियाणा का गांधी कहा जाओ है। विरले व्यक्ति होते हैं इस तरह के जो सदियों बाद जन्म लेते हैं। बीस अगस्त उन्नीस सौ पंद्रह, बीस अगस्त उन्नीस सौ पंद्रह जिला गोहाना और सोनीपत का जो गोहाना जो है, गोहाना का एक गांव है सिकंदरपुर माजरा, सिकंदरपुर माजरा गांव के अंदर जन्म हुआ था। सिकंदरपुर माजरा बीस अगस्त उन्नीस सौ पैंतीस, बीस अगस्त उन्नीस सौ पंद्रह को जन्म हुआ था। साल उन्नीस सौ सत्तानवे को करनाल के अंदर इनकी मृत्यु हुई थी, ठीक है। मूलचंद जैन की मृत्यु करनाल में हुई थी। जन्म सोनीपत के गोहाना तहसील के सिकंदरपुर माजरा गांव में जन्म हुआ था। बाबू मूलचंद जैन को क्या कहा जाओ है? हरियाणा का गांधी कहा जाओ है।
हरियाणा 100% ग्रामीण विद्युतीकरण करने वाला देश का कौन सा राज्य था? साल 1970 के अंदर हरियाणा के प्रत्येक गांव के अंदर बिजली पहुंच गई थी। तो पहला राज्य था देश में जिसने प्रत्येक गांव में बिजली पहुंचाने का काम करा था। निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा चीन की सीमा से सटी हुई नहीं है? नो पूछा हुआ कौन किस राज्य की सीमा चीन तक कौन लाग दी? सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश। देखो सबसे पहले एक एक ठा लो, उड़ना तो लाग जो सिक्किम, सिक्किम कड़ा ही हो गया, यो सिक्किम हो गया, और सिक्किम के बेरा यो चाइना हो गया सारा का सारा, यो के चाइना हो रहा है तो चाइना के सिक्किम का गलत क्या होगी सीमा और टच होने लग रही है। नंबर दो हिमाचल प्रदेश यो कड़ा हो गया, हिमाचल प्रदेश इसकी भी चीन तक लागने लग रही है। अरुणाचल प्रदेश यो हो गया, इसकी भी चीन तक लागे, तो एक ही बच गया पश्चिमी बंगाल। कौन सा बच गया? पश्चिमी बंगाल की सीमा जो है वो चीन तक कौन नहीं लगती। ये सारे याद करने खातर हूँ तो देखो उर्त लाग जो जम्मू कश्मीर की लागा है, हिमाचल की लागा है, उत्तराखंड की लागा है, इसके बाद में सिक्किम की लागा है, अरुणाचल प्रदेश की लागा है। फिर भी चीन तक सटे जो राज्य जो है उनको याद रखने खातर एक ट्रिक है, जम्मू का सिपाही, जम्मू का सिपाही अरुण हिमालय पर उतरा। जम्मू का सिपाही अरुण हिमालय पर उतरा। ये वो राज्य हैं जिनकी सीमा किस तरह लागा, जिनकी सीमा चीन तक टच करा है। जम्मू से जम्मू एंड कश्मीर का छोड़ दो, सिपाही से हो गया सिक्किम, ठीक है, सिपाही से सिक्किम हो गया। अरुण से हो गया अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, अरुण से कौन हो गया? अरुणाचल प्रदेश। हिमालय से हो गया हिमाचल प्रदेश, पर छोड़ दो उत्तरा से हो गया उत्तराखंड, ठीक है। यानी जम्मू का सिपाही अरुण हिमालय पर उतरा, जम्मू का सिपाही अरुण हिमालय पर उतरा, ये वो राज्य है जिनकी सीमा चीन तक टच करे, ठीक है। जम्मू कश्मीर, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, ये वो राज्य हैं। देख भी लो, जम्मू कश्मीर हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, यूपी की सीमा नेपाल तक टच करा है दिखने लग रहा है, ठीक है। उड़ता है गया सिक्किम हो गया, ऊपर तो हो गया अरुणाचल प्रदेश। कौन से कौन से हो गए? जम्मू, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। तो ऑप्शन में पश्चिम बंगाल जो है, पश्चिम बंगाल की सीमा जो है किस तक लागन लग रही? चीन तक लग रही। जबकि पश्चिम बंगाल की सीमा किस तक लागा? नेपाल तक भी लागा, भूटान तक भी लागा, बांग्लादेश तक भी लागा, तीनों देशों से पश्चिम बंगाल की सीमा लागा है, ठीक है। देखो अगला प्रश्न, पिंजौर पंचकुला के पास से कौन सी नदी हरियाणा के अंदर प्रवेश करती है? पिंजौर पंचकुला के पास से, तो ऑप्शन के हिसाब से एक के बस की घग्गर जो नदी जो है या हरियाणा के अंदर प्रवेश करती है, एक मौसमी नदी है और पंजाब के साथ में घग्गर नदी के एक सीमा बनाने का काम कर रहा है।
उन्नीस सौ सत्ताईस, पंद्रह सौ सत्ताईस में बाबर ने, उन्नीस सौ सत्ताईस में बाबर करता आ गया। ये प्रश्न एच एस एस सी में आवड़े हैं, नुक्के नोट तक ठा के एक बच्चा तक कही थी वहां पे पीडीएफ बना के देती है। पंद्रह सौ सत्ताईस में बाबर ने मेवाड़ के राजा राणा सांगा को कौन से युद्ध में हराया था? तो राणा सांगा और बाबर की लड़ाई जो थी सबसे पहले जो पंद्रह सौ छब्बीस के अंदर पानीपत की लड़ाई हुई थी, पंद्रह सौ सत्ताईस के अंदर खानवा की लड़ाई हुई थी, उसके बाद में पंद्रह सौ अट्ठाईस के अंदर चंदेरी जो थी वो उसकी लड़ाई हुई थी, ठीक है। खानवा की लड़ाई जो थी पंद्रह सौ सत्ताईस के अंदर, खानवा के युद्ध के अंदर बाबर जो था राणा सांगा को हराने का काम करा था। लेकिन जे नो पूछे बाबरनामा के अनुसार, जे प्रश्न यो नो आ जाए, बाबरनामा के अनुसार खानवा के युद्ध का परिणाम क्या रहा था? बाबरनामा के अंदर बाबर की बेटी जो है वो बाद में लिखवाने का काम करती है, वो ये कहा कि इस युद्ध के अंदर राणा सांगा जीता था। बाबरनामा के अकॉर्डिंग पूछ लो तो जीता था, लेकिन नू पूछ के सीधा बाबर ने मेवाड़ के राजा राणा सांगा को कौन से युद्ध में हराया था? खानवा की लड़ाई में कौन जीता था? बाबर जीता था। जब बाबरनामा के अकॉर्डिंग पूछ लो तो फिर कौन जीता था? राणा सांगा जीतने का काम करा था, ठीक है। पंद्रह सौ उनतीस में कौन सा युद्ध हुआ था? घाघरा का युद्ध हुआ था। घाघरा कदे न सोचो भाई अपने राजस्थान में और यूपी हरियाणा को उसमें पहली लुगाई पहरा कभी घाघरा, घाघरा का युद्ध किया हुआ था। वो घाघरा नहीं सोचो घाघरा खातर युद्ध कदे उल्टी सोचो कोई, ठीक है। नदी के अंदर हुआ था युद्ध। अगला प्रश्न देखो, निम्नलिखित का मिलान करें और सही विकल्प को चुने। सूरजकुंड झील, ऐसा माना जाता है कि सूरजकुंड झील जो है इसका सूरजपाल जो तोमर जो था उसने इसका निर्माण करवाया था। ब्रह्म सरोवर जो है सन्निहित सरोवर में भगवान विष्णु का स्थायी निवास है। सुखना लेक या मानव निर्मित झील है। के बच गया अपना ब्रह्म सरोवर बच गया, ऐसा माना जाए यहाँ पर पृथ्वी की कल्पना करी थी, ठीक है। यानी इसका उत्तर बन जाएगा ए किस तरह बिड़ा है तीन तय, ए में तीन है, बी किस तरह बिड़ा है चार में, तो बी में चार है, सी किस तरह बिड़न लग रहा है एक में, तो सी एक में है, डी किस तरह बिड़ा है दो तय बिड़ा है, तो उत्तर ये हो जाएगा, ठीक है। सूरजकुंड झील ऐसा माना जाओ कि सूरजपाल तोमर ने इसका निर्माण करा था, ठीक है। ब्रह्म सरोवर झील जो है बी का चार में बिड़ा है, तो ब्रह्म सरोवर झील भगवान ब्रह्मा ने यहाँ पर पृथ्वी की कल्पना करी थी, ठीक है। सन्निहित सरोवर में भगवान विष्णु का स्थायी निवास माना जावा। सुखना झील भी रहा है चंडीगढ़ के अंदर एक मानव निर्मित झील है, जड़े नरे जोड़े जाओ हैं आंडन फिरन खातर जाना भी चाहिए। बोता की बात बना दी देखी मैंने सुखना झील पे लग गया बच्चा ताम भी हो। पृथ्वीराज चौहान ने तराइन की दूसरी लड़ाई में किससे हार गए थे? पृथ्वीराज चौहान तराइन की दूसरी लड़ाई में धोखे से पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को हराने का काम किया था। पंद्रह सोलह बार लगातार हरा दिया मोहम्मद गोरी, सोलह बार हरा के आई बार नु के अंदाजा हट के आइए तैयारी करके आ जाइए। या महाराणा की उदारवादी छवि जो थी अब बहुत नुकसान करया करती और आगे भी नुकसान करेगी देश का, इससे पहले भी नुकसान हो लिया देश का, आगे भी उदारवादी छवि हमेशा नुकसान करेगी देश के।
युद्ध में आ रहा कौन था तड़का ने तीन चार बजे सोच आदि का टाइम होना, जिस टाइम पर फ्रेश पुरुष होने का टाइम वो है, उस टाइम पर धोखे से, रात के धोखे से आक्रमण कराया गया था। जिन्हों पूछे पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गौरी ने कहाँ से पकड़ा था, तो हरियाणा के सिरसा जिले से पकड़ा था। ठीक है, पृथ्वीराज चौहान का एक कवि था, कवि का नाम था चंद्र बरदाई, और चंद्र बरदाई ने किताब लिखी थी जो एचएसएससी ने पांच छह बार पूछ ली, पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज रासो किसने लिखी थी? चंद्र बरदाई ने लिखी थी। ठीक है, तो ग्यारह सौ इक्यानवे बानवे में दोनों लड़ाई हुई थी, सबने बेरहन बातों का। पंडित जसराज क्या है? क्या सूफी संत है, क्या कवि है, क्या लेखक है या शास्त्रीय गायक? ठीक है, तो पंडित जसराज फतेहाबाद जिले का पीली मंदोरी गांव है, लेकिन एचएसएससी जब भी वो प्रश्न आवा, क्योंकि पीली मंदोरी पुराना जो हिसार जिला का उसका हिस्सा है, तो एचएसएससी इसने हिसार माना, लेकिन वर्तमान समय में पीली मंदोरी गांव कड़ा है हरियाणा के फतेहाबाद जिले में है। पंडित जसराज मेवाती घराने से संबंध रखते हैं, शास्त्रीय गायन है। पिछले दिनों जसराज जो है ये इस दुनिया में नहीं रहे, इस दुनिया को छोड़ के हमेशा के लिए परलोक गमन कर गए। अनटचेबल उपन्यास किसने लिखा था? अनटचेबल उपन्यास अहमद अली राजा राव, मुल्क राज आनंद जो है इन्होंने उपन्यास लिखा था अनटचेबल उपन्यास। ठीक है, हरियाणा के किस जिले में पांडु पिंडारा नामक एक प्राचीन धार्मिक स्थल है? तो पांडु पिंडारा हरियाणा के जींद जिले, जो हरियाणा का दिल जो हो रहा पांडु पिंडारा, सबने बेरा पितरों का पिंडदान कड़ा करा जाओ है। अमावस्या के दिन बहुत बड़ा मेला लगा, उस मेले के अंदर पितरों का पिंडदान कराया जाओ। ठीक है, हरियाणा का राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान केंद्र कड़ा है? तो राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान केंद्र जो करनाल में है, लेकिन साल 1923 के अंदर इसकी स्थापना कड़ा हुई थी। कर्नाटक का जो बेंगलोर शहर जो है, बेंगलोर में स्थापना हुई थी, लेकिन साल 1955 के अंदर इसको कड़ा शिफ्ट कर दिया, करनाल में शिफ्ट कर दिया। इन दोनों प्रश्न लिए बन्नू पूछा एनडीआरआई की स्थापना कद हुई थी? तो 1923 में हुई थी, कड़ा हुई थी बेंगलोर में, और उसको करनाल शिफ्ट कद कराया गया था? तो साल 1955 में इसको करनाल शिफ्ट कर दिया था जवाहरलाल नेहरू के प्रयासों से। राज्य स्तर पर आपातकाल की घोषणा भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंदर, किस संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत करी जाओ है? राज्य स्तर पर आपातकाल यानी नो पूछा राज्य में राष्ट्रपति शासन संविधान के कौन से अनुच्छेद के तहत लागे? तो संविधान के अनुच्छेद 356 जो है इसके तहत, अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल लगा है। ठीक है, तो इसके तहत जो है 356 के तहत राज्यों में क्या करा जा सकता, आपातकाल लगाया जा सकता है। साल उन्नीस सौ बावन में पहली बार केरल कम्युनिस्ट के, पंजाब के अंदर कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार को इसी के तहत राष्ट्रपति शासन लगाया गया था अनुच्छेद 356 के तहत। माझी मणिकाय और दिव्यादान साहित्य में हरियाणा की जानकारी है। ये दो किताब हैं, दो ग्रंथ हैं, मांझी मणिकाय और दिव्यावदान जो है, इन दोनों किताबों में हरियाणा की जानकारी है। नो पूछ रखा है ये हरियाणवी के हैं कि बंगाली के हैं कि जैन के हैं, तो ये दोनों जो ग्रंथ जो हैं ये बौद्ध साहित्य से संबंध रखा है। किससे संबंध रखा है? बौद्ध साहित्य से रखा है। मांझी मणिकाय और दिव्यावदान, इनमें हरियाणा के बारे में जानकारी है, हरियाणा का जिक्र है इन ग्रंथों में। ठीक है, सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य हरियाणा के कौन से जिले में है? तो बहुत आसान सा प्रश्न है, तो सबना बेरा है गुरुग्राम जो जिला जो है सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य है, फर्रुखनगर से आगे।
बहुत हैंडी प्रश्न है। हरियाणा सरकार ने फसल विविधीकरण को प्रोत्साहित करने तक के लिए 2022 तक सर्वोत्कृष्ट फसल विविधीकरण प्राप्त करने के लिए किसको बढ़ावा देने की योजना बनाई? प्रश्न तुम पढ़ लियो। दो 2022 तक जो बागवानी जो है करनाल के अंदर इजराइल के सहयोग से बागवानी केंद्र भी खोला जाएगा। इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू, इजराइल एक ऐसा देश है, अगर कोई भी बंदा इजराइल के ऊपर पानी दी करे, कोई भी बंदा इजराइल के ऊपर अटैक करे ना, तो इजराइल उसके ऊपर बहुत, चाहे 10 साल बाद के चाहे 50 साल बाद जाके अटैक करना हो, इजराइल अपने दुश्मनों का कभी भी पीछा नहीं छोड़ता। बहुत सारी घटनाएं हैं। कदे इजराइल की जो खुफिया एजेंसी ना मोसाद, मोसाद के बारे में एक दिन तो हमने बताऊंगा, उसको सुनाऊंगा कहानी। इतनी गजब की खुफिया एजेंसी किसी भी देश की नहीं है। तो करनाल के अंदर हरियाणा सरकार ने फसल विविधीकरण को प्राप्त करने खातर बागवानी सेंटर खोला जाऊगा, बागवानी के ऊपर काम कराया जाऊगा। किसका सहयोग लगा है? इजराइल का सहयोग था। देखो, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य की सीमा पाकिस्तान के साथ सटी हुई नहीं है? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, पंजाब। देखो ये और पाकिस्तान आ गया तो जम्मू कश्मीर की सीमा भी लागा है, पंजाब की सीमा भी लागा है, राजस्थान की भी लागा है और गुजरात की भी लागा है। तो ऑप्शन में देखो गुजरात भी है, राजस्थान भी, पंजाब भी, एक बच गया। मध्य प्रदेश जो है एक लैंडलॉक्ड राज्य है। देखो मध्य प्रदेश जो है एक लैंडलॉक्ड राज्य है, यानी एक ऐसा राज्य है जो भू आवेष्टित है, यानी जिसकी सीमा न तो पानी तक लाग दी ना ही किसी दूसरे देश तक लाग दी। मध्य प्रदेश भी ऐसा राज्य है, हमारा हरियाणा भी ऐसा राज्य जिसकी सीमा न तो अंतर्राष्ट्रीय किसी बॉर्डर तक लाग दी ना पानी तक लाग दी। छत्तीसगढ़ भी ऐसा राज्य है, झारखंड भी ऐसा राज्य है जिसकी सीमा न पानी तक लाग दी ना दूसरा देश तक लाग दी। बात समझ में आ गई? एक और है रही आंध्र प्रदेश का वो जो तेलंगाना जो हो रही, ठीक है। ऑप्शन में क्या बच गया? मध्य प्रदेश बच गया। पाकिस्तान गले जिन जिन की सीमा लागा है उनका छोटा हा नाम याद रखना है, पंगुराज। पंजाब, गुजरात, राजस्थान, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, ठीक है, जाता जम्मू कश्मीर। पंजाब, गुजरात, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, पंजाब, गुजरात, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, ये चार राज्य हैं जो किस तरह सीमा बनाओ है, पाकिस्तान तक सीमा बनाने का काम करा, ठीक है। निम्नलिखित में से हरियाणा का कौन सा हिस्सा शिवालिक की पहाड़ियों से ढका हुआ है? उत्तर पश्चिमी, दक्षिण पूर्व, उत्तर पूर्वी, दक्षिण पश्चिमी। देखो इस चीज ने समझन खातर हरियाणा का बीचों बीच में एक प्लस का निशान ले लो, जोड़ का निशान ले लो, ठीक है। अब दिशा देखो, ऊपर कौन सी दिशा है? उत्तर। नीचे कौन सी है? दक्षिण। पेन राइट हैंड जो है, राइट हैंड के हमेशा राइट हैंड की तरफ पूर्व होगा हमेशा, ठीक है। और इस साइड कौन सी दिशा होगी? पश्चिम होगी, ठीक है। अब देखो सबसे पहले प्रश्न देखो के पूछ रहा शिवालिक की पहाड़ी। शिवालिक की पहाड़ी मैंने पहले भी जिक्र किया था, हरियाणा के तीन जिले में है, पंचकूला, अंबाला और यमुनानगर। अब देखो ये तीन पहाड़ी हरियाणा से कौन सी दिशा में पड़ा है, सीधी देख लो आप, कौन सी दिशा हो गया? उत्तर और पूर्व। यानी हरियाणा का कौन सा हिस्सा शिवालिक की पहाड़ियों से ढका हुआ, तो हरियाणा का जो उत्तर पूर्वी जो हिस्सा जो है वो किससे ढका हुआ है? शिवालिक की पहाड़ियों से। बात समझ में आएगी, बिल्कुल डायरेक्ट जमा आसान देसी भाषा में समझ सको।
अगला प्रश्न देखो, हरियाणा को भारत का ओपन डेफिकेशन फ्री स्टेट घोषित किया गया था। खुले में शौच मुक्त राज्य में कौन सा है? पहला, चौथा, पांचवा। तो पांचवा राज्य बना था हरियाणा। पहला राज्य आप तो पेपर में पूछा है, पहला खुले में शौच मुक्त राज्य कौन सा है? तो सिक्किम जो राज्य जो है वो देश का पहला ऐसा राज्य था जिसको ओडीएफ फ्री घोषित किया गया था। लेकिन हरियाणा देश का कौन सा राज्य पांचवा है, लेकिन हरियाणा ना पांचवा उन कागजा में ओडीएफ फ्री है। इब भी आप देख सको घने घर में बाथरूम लैटरिन है कौन, शौचालय है कोनी, बाहर हैंडल और ना हरियाणा की आदत छूटा बाहर जाने की, अब भूंडा काम से स्वादे को नहीं उन घर बुढ़िया ने तो पुराने बुढ़िया ने। हरियाणा और उत्तर भारत का सबसे बड़ा औद्योगिक शहर पूछ रखा है, तो औद्योगिक शहर रेवाड़ी, फरीदाबाद, गुड़गांव, औद्योगिक जड़ा उद्योग उद्योग धंधे गणे हैं, तो वो कौन सा हो गया? फरीदाबाद। जनसंख्या में भी सबसे बड़ा जिला फरीदाबाद। शेख फरीद ने इसको बसाने का काम कराया था, ठीक है। ये प्रश्न भी दोबारा आ गया। खाद्य मेगा फूड पार्क खड़ा है सोनीपत के बरही जो गांव में मेगा फूड पार्क बनेगा, ठीक है। हरियाणा सरकार ने यमुना के एक सहायक नदी पर किसाऊ बांध के निर्माण की मंजूरी दे दी है। ऋषि गंगा केन टन्स नहीं है, टोन्स नदी है, और सिंध, सिंध तो इसकी सहायक नदी है कौन, यमुना की सहायक नदी है। टोन्स नदी जो है, किसाऊ जो बांध जो है कौन सी नदी के ऊपर बनेगा? टोन्स नदी के ऊपर किसाऊ परियोजना बनेगी, ठीक है। हरियाणा में प्रथम विधानसभा चुनाव दोबारा रिपीट हो गया, साल उन्नीस सौ सड़सठ में पहला विधानसभा चुनाव हुआ था हरियाणा में। हरियाणा पूरे राज्य में सुरक्षित पीने के पानी की सुविधा उपलब्ध करवाने वाला देश का कौन सा राज्य बना था? तो हरियाणा पहला राज्य है देश का जिसने पूरे राज्य में, देखो पानी बिजली, बिजली पानी जो है दोनों चीज़ों में हरियाणा पहला नंबर है, बिजली में भी और पानी में भी, जड़ा घर घर तक पानी पहुंचे है। निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? रामचरितमानस, गीतावली, दोहावली, झाड़ू फ्री बच गया। राजा राम शास्त्री हरियाणवी पहले उपन्यासकार थे, राजा राम शास्त्री ने झाड़ू फ्री लिखी थी, तो झाड़ू फ्री इनकी नहीं है। द्विपक्षीय लाहौर शांति घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर करने के लिए पाकिस्तान के ऐतिहासिक बस यात्रा करने वाले भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? क्या मनमोहन सिंह इतना साहस कर सकते थे? कभी नहीं कर सकते। इंद्र कुमार गुजराल थोड़े समय के लिए हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री रहे थे। वीपी सिंह की सरकार तो बैसाखियों की सरकार थी, सिर्फ एक ही शख्स बसता जिसने ऐसा काम किया था, मेरे प्रिय नेता अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी उसमें पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ हुआ करते थे। नवाज शरीफ से लाहौर के अंदर एक समझौता हुआ था, दोनों देश जो यूएन का चार्टर जो है उसका उपयोग करेंगे, एक दूसरे के ऊपर कभी अटैक नहीं करेंगे, परमाणु सक्षम दोनों देश हैं। इसी के लिए लाहौर की प्रसिद्ध बस यात्रा की थी अटल बिहारी वाजपेयी ने। मेरे को एक किस्सा याद आता जिसमें अटल बिहारी वाजपेयी लाहौर के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित कर रहे थे, तो पाकिस्तान की एक बहुत सुंदर पत्रकार थी, अटल बिहारी वाजपेयी को कहती, क्योंकि आपको पता अटल बिहारी वाजपेयी ने शादी नहीं की थी, अटल जी को वो कहती है कि आप शादी कर लीजिए, मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है कि शादी करने के बाद मुंह दिखाई में आप मेरे को पूरा कश्मीर देंगे। समझ गए होगे, ब्याह होया पाछे बहू पहली रात का जब मिलन होया करे उस टाइम पे मुंह दिखाई महंगा करा।
और वो मुंह दिखाई मैंने बोले मैंने पूरा कश्मीर चाहिए। अटल बिहारी वाजपेयी तो वाक पटुता के धनी थे, बोला ठीक है मैं शादी कर लूंगा तेरे से, मुंह दिखाई मैं कश्मीर भी दे दूंगा, लेकिन दहेज में मेरे को पूरा पाकिस्तान चाहिए। कितनी गजब की बात कही थी। पाकिस्तान ने मारा गया तो कश्मीर ने कर दे के जाओगे वहां। कितने गजब के वाकपटुता के धनी थे, विश्वास करके गए थे। बदले में उसके बाद जनरल परवेज मुशर्रफ जो था पाकिस्तानी सेना का हुक्मरान था, उसने वहां तख्ता पलट किया और उसके बाद 1999 में पाकिस्तान ने क्या दिया, कारगिल दिया। कारगिल युद्ध के समय पाकिस्तान का प्रधानमंत्री नवाज शरीफ, और वास्तव में सारा का सारा काम जनरल परवेज मुशर्रफ का था, नवाज शरीफ की सहमति थी। और 1999 में कारगिल युद्ध हुआ था, 26 जुलाई को भारतीय युद्ध जीता था और इसलिए प्रत्येक 26 जुलाई को कौन सा दिन मनाया जाता है, विजय दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और नो पूछे हुए भारतीय सेना ने कारगिल में कौन सा ऑपरेशन चला था, तो ऑपरेशन विजय चला था। और विजय दिवस कब मनाया जाओ, 26 जुलाई को विजय दिवस मनाया जाओ, ठीक है। गजब का प्रधानमंत्री था, कवि हृदय था। अटल बिहारी वाजपेयी जिस टाइम पर प्रधानमंत्री बने थे पहली बार 13 दिनों के लिए साल 1996 में सिक्योरिटी पे रहा प्रधानमंत्री की बहुत ज्यादा सिक्योरिटी होगी, रोने लग गया। तवलीन सिंह एक पत्रकार थे, उनको इंटरव्यू दिया था अटल बिहारी वाजपेयी ने। उस इंटरव्यू में बताने लग रहे रोन क्यों लग गया कि यार मैं तो कवि हूँ, मंचा के ऊपर मैं तो कविता करनी है, लोगों तो दूर हो गया, मेरी खुराक तो लोग हैं, आम आदमी मेरे तो मिल कौन सकते, इतनी भीड़ भाड़, इतनी सिक्योरिटी, तामझाम, ये चीज़ मैंने पसंद को नहीं। ऐसे विरले नेता अटल बिहारी वाजपेयी 16 अगस्त 2018 को 93 साल की उम्र में ये देश छोड़कर, दुनिया छोड़कर चले गए। नमन करता हूँ ऐसे व्यक्ति को। 25 दिसंबर 1924 को मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर के अंदर बारिश की बूंदों के बीच पैदा हुआ बच्चा अपनी मेहनत से देश का 10वां प्रधानमंत्री बनता है। भारतीय पुरुष हॉकी टीम में फुलबैक संदीप सिंह जो कुरुक्षेत्र से आते हैं, उनको मीडिया में क्या कहा जाता है? मनु पूछ रहे क्या संदीप सिंह का मीडिया में निक नेम क्या है, तो फिलकर सिंह इनका निक नेम है। और वर्तमान समय में संदीप सिंह कुरुक्षेत्र के पेहवा से एमएलए हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली है, विधायक हैं। और वर्तमान में संदीप सिंह हरियाणा के कौन से मंत्री हैं? खेल मंत्री हैं, ठीक है। कौन से मंत्री हैं? खेल मंत्री हैं वर्तमान समय में हरियाणा के संदीप सिंह, पेवा से, कुरुक्षेत्र के पेवा से विधायक हैं। यमुना नदी हरियाणा की कौन सी सीमा पर बहा है? हरियाणा का बीचों बीच वो लगा लो, इस साइड या जो सीमा जो कौन सी सीमा होगी, पूर्वी होगी, उत्तर प्रदेश से सीमा बनाओ है, तो यमुना नदी पूर्वी सीमा के ऊपर बहने का काम कर रहा है। एकमात्र बारहमासी नदी है हरियाणा की। राज्यसभा के अध्यक्ष कौन हो? सबने मेरा राज्यसभा का अध्यक्ष भारत का उपराष्ट्रपति होता है। उपराष्ट्रपति को कोई तनख्वाह नहीं मिलती। नो पूछो भारत के उपराष्ट्रपति की तनख्वाह कितनी, तो उसको कोई सैलरी नहीं मिलती। हाँ, भारत के राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को जो सैलरी मिलती है वो उपराष्ट्रपति होने के नाते नहीं मिलती, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होने के नाते उनको तनख्वाह दी जाती है। बात ध्यान में रखनी।
हरियाणा का हिरन पार्क कौन से जिले में है? पंचकूला, करनाल, कुरुक्षेत्र, हिसार। दो डियर पार्क हरियाणा में, एक तो रोहतक जिले की महम तहसील में और एक दूसरा हिसार में, ठीक है। दो डियर पार्क है, एक हिसार में, दूसरा महम में है। निम्न में से कौन सी हरियाणा की सबसे बड़ी मौसमी नदी है? यमुना तो सबने बेरा है, बारहमासी नदी है, घग्गर, इंदौरी। सबसे बड़ी मौसमी नदी पूछे तो घग्गर जो हरियाणा की सबसे बड़ी मौसमी नदी है। या जो सीमा जो है इस साइड की पंजाब से सीमा बनाने का काम कौन कर रहा है? घग्गर नदी कर रहा है, ठीक है। ये प्रश्न किसे लागे, पीडीएफ चाहिए तो इसके जो इमेज चाहिए तो सारे के सारे दे दूंगा। मेरा जो फेसबुक पेज है उसने आप देख लियो, Gk Parveen Udaan का नाम था, ठीक है। वीडियो कैसी लगी कमेंट कर दियो। जय हिंद, भारत माता की जय।